Hello guys, welcome back to our YouTube channel agriculture and GK. आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Tamil Nadu fisheries university TNFU MFSc entrance exam solve paper, MSc in fisheries science entrance exam paper. तो आप सभी हमारे इस वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें, हम इसमें आपके एग्जाम paper को सॉल्व करेंगे। यदि आप सभी fisheries कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं, जिसमें कोर्स का प्राइस जो है one thousand nine hundred ninety nine rupees सिर्फ दिया गया है। इस कोर्स में आपको सारे एग्ज़ाम्स fisheries से रिलेटेड कवर कराए जाएंगे, जिसमें कि होंगे I C A R J R F fisheries science, fisheries officer, fisheries development officer, fisheries extension officer, assistant director of fisheries, fisheries inspector, village fisheries assistant, district fisheries officer etcetera. ये एग्ज़ाम्स आपको प्रिपेयर कराए जाएंगे। इन कोर्स की जो वैलिडिटी है सिक्स मंथ तक की रहेगी। तो आप सभी यदि हमारे इस कोर्स को परचेस करना चाहते हैं तो आप हमारे Android application agriculture and GK में जाकर इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं, जो कि आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही हेल्पफुल होंगे। तो चलिए हम आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ दिया है। क्वेश्चन नंबर वन जो है वो है which of the following fish group is most abundant in swamps. तो इनमें से कौन सा फिश ग्रुप जो है वो बहुत ज़्यादा अबंडेंट होता है स्वाम्प्स में, वो है कैट फिशेज। नेक्स्ट है the largest estuarine ecosystem in India is. जो लार्जेस्ट एस्चुराइन है इकोसिस्टम इंडिया में वो कौन सा है, हुगली मतला। नेक्स्ट है which fresh water mussel is use for production of pearls. इनमें से कौन सी फ्रेश वाटर मसल है जिसका यूज़ पर्ल्स के प्रोडक्शन में करते हैं, तो वो हो जाएगा आपका लैमेलिडेंस मार्जिनेलिस। नेक्स्ट है which type of scales are found in carps. इनमें से कार्प्स में कौन से टाइप के स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, तो वो हैं साइक्लोइड टाइप के स्केल्स इसमें प्रेजेंट होते हैं कार्प्स में। नेक्स्ट है radula is absent in. Radula किस में एब्सेंट होता है, तो बाइबाल्बिया में रादुला जो होता है एब्सेंट होता है। नेक्स्ट है which is among the world's most productive ecosystem in terms of biomass production. तो इसमें कि इन वर्ल्ड्स का मोस्ट प्रोडक्टिव इकोसिस्टम जो है किसके बायोमास प्रोडक्शन में, वो कौन सा है, ब्रेकिस वाटर इकोसिस्टम ये है। नेक्स्ट है in which of the following lower lip is fringed. इनमें से कौन सी जो लोअर लिप्ड है वो फ्रिंग्ड है, वो है इसमें लेबियो रोहिता। नेक्स्ट है consequence of overfishing are. Consequence होना ओवरफिशिंग का वो क्या है, reduced harvest of targeted fish. मतलब इसका मतलब ये हुआ कि reduced harvest of targeted fish है उनको रिड्यूस करना, उनके हार्वेस्टिंग को, हार्वेस्ट को रिड्यूस करना। नेक्स्ट है the coastal fisheries in India is consist of. जो कोस्टल fisheries इंडिया में बना हुआ है वो किससे है, मैकरेल्स से बना हुआ है।
Specified area of for use of traditional vessels in Tamil Nadu is, जो स्पेसिफाइड एरिया है किसके ट्रेडिशनल वेसल के तमिलनाडु में यूज़ के लिए वो कितना है, वो है एट नैनोमीटर ये दिया गया है। Under the laws of sea, a sea zone over which a state has right to explore and use marine resources is. तो लॉ ऑफ सी के अंडर पे एक सी जोन जो है किसी भी स्टेट में उसको राइट दिया गया है एक्सप्लोर करने का और यूज़ करने का मैराइन रिसोर्सेज को, वो है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। नेक्स्ट है Litopenaeus vannamei is belong to, ये किससे बिलोंग करते हैं, ये क्रस्टेशी फैमिली से बिलोंग करते हैं, क्रस्टेशी से बिलोंग करते हैं। एंड नेक्स्ट है binomial nomenclature is introduced by, तो सभी को पता है कि बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर मतलब द्विनाम पद्धति, जिसमें कि जो भी साइंटिफिक नेम होता है उसमें जो फर्स्ट लेट फर्स्ट वर्ड होता है वो जीनस होता है और सेकंड वर्ड स्पीसीज होता है, जिसमें हम लोग जीनस का फर्स्ट लेटर जो होता है उसको हम कैपिटल में लिखते हैं और बाकी सारे जो लेटर्स होते हैं वो सारे स्मॉल में लिखे जाते हैं। तो सबसे पहले बात करें जो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर है वो कार्ल लीनियस के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट है which is the primary producer in fish pond, इनमें से फिश पॉन्ड में प्राइमरी प्रोड्यूसर कौन है, तो वो है क्लोरेला। क्लोरेला जो है वो प्राइमरी प्रोड्यूसर होते हैं, क्या फिश पॉन्ड में जो भी है सबसे पहले प्राइमरी प्रोड्यूसर क्लोरेला होते हैं। नेक्स्ट है kank fishing is associated with shell of, तो जो कैंक फिश है वो किससे एसोसिएट है, किसके सेल से एसोसिएटेड है, तो वो है जेंकस पायरम से एसोसिएटेड है। नेक्स्ट है the sea fishes, sea fishes living close to sea beds is are called. जब भी सी जो समुद्र की मछलियाँ होती हैं वो सी बेड्स के क्लोज रहती हैं तो उसे हम क्या बोल देते हैं, डेमोसल कहते हैं। क्या बोलते हैं, जब भी कोई फिशेज सी फिशेज बहुत ज़्यादा सी बेड्स के क्लोज होती हैं तो उसे हम डेमोसल कहते हैं। नेक्स्ट है सेपिया बिलोंग्स टू क्लास, जो सेपिया है वो किस क्लास से बिलोंग करते हैं, वो है सिफेलोपोडा क्लास से बिलोंग करते हैं। The fish species in danger of extinction in the near future are called as, तो जो फिश स्पीसीज है danger of extinction near future में उसे हम क्या कहेंगे, एंडेंजर्ड स्पीसीज बोल देते हैं। नेक्स्ट है fresh water shark is, fresh water shark क्या है, वो है बैलागो आटू। नेक्स्ट है which culture technique is suitable for culture of sea bass, इनमें से कौन सी कल्चर टेक्निक है जो कि कल्चर ऑफ सी बास के लिए सुटेबल है, वो है cage. Cage technique is suitable for culture of sea bass. Next है the larvae of lobster is known as, larvae of lobster की जो है उसे हम फाइलोसोमा के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the eggs of fishes are, जो फिशेस के एग्स होते हैं उसको क्या होते हैं, वो होते हैं megalecithal and extra embryonic embryonic membranes absent. इनमें क्या होते हैं, मेगालेसिथल जो होते हैं और एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन होती है, इन एग्स में क्या होती है, एब्सेंट होती है फिशेस के एग में।
नेक्स्ट है which of which is the best fertiliser for fish pond. ये लास्ट वाले paper में भी पूछा गया था। तो सबसे बेस्ट फर्टिलाइज़र जो कि हम लोग फिश पॉन्ड में देते हैं वो है फॉस्फोरस। क्या होता है, फॉस्फोरस फर्टिलाइज़र का हम लोग फिश पॉन्ड में ज़्यादा यूज़ करते हैं। And in the next question है the larvae that occurs in the development of sea urchin is. तो जो लार्वी है, है ना, जो कि सी अर्किन में पाई जाती है, डेवलपमेंट में पाई जाती है, वो है इकाइनोप्लूटियस। नेक्स्ट है which native fish of Indonesia is introduce in India. तो इनमें से कौन सी इंडोनेशिया की नेटिव फिश है जो कि इंट्रोड्यूस की गई थी इंडिया में, वो है ओस्फ्रेमस, ओके, Osphronemus goramy. And next question है हाइपोफाइसेशन इज यूज्ड टू। हाइपोफाइसेशन का यूज किसमें है, इंड्यूस स्पॉनिंग आर्टिफिशियली, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है transparent larvae of the eel is called. तो जो ट्रांसपेरेंट लार्वी है ईल की उसे क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं इलेवर कहते हैं। नेक्स्ट है which disease is caused by fish lice in fresh water fishes. इनमें से जो कौन सी डिजीज़ है वो फिश लाइस फ्रेश वाटर में कारण होती है, वो है आर्गुलोसिस डिजीज़। नेक्स्ट है which hormone is responsible for moulting in crustaceans. इनमें से कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है मोल्टिंग के लिए क्रस्टेशियंस में, वो है ecdysone. Transitional larval stage in the life cycle of pearl oyster is. जो ट्रांजिशनल लार्वी स्टेज है किसमें, लाइफ साइकिल पर्ल ऑयस्टर में, वो है पैडी बेलिजर। नेक्स्ट है breeding ground of bundh is known as. तो ब्रीडिंग ग्राउंड जो होता है बुंद का उसे हम मून के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है non adhesive fish eggs are mostly, कैसे होते हैं नॉन एडेसिव जो फिश एग्स होते हैं वो पेलाजिक एग्स होते हैं। Number of ripening ova in the female gonad prior to spawning period is known as. जो नंबर ऑफ राइपनिंग ओवा है फीमेल गोनाड प्रायर में वो स्पॉनिंग पीरियड को हम क्या कहते हैं, फेकंडिटी बोलते हैं। The weight of the gonad related relative to body weight is known as. जो वेट होता है गोनाड का बॉडी वेट के रिलेटिव में उसे हम कहते हैं गोनाडोसोमेटिक इंडेक्स कहा जाता है। नेक्स्ट है कंपोजिशन ऑफ ओबेप्रीम का जो कंपोजिशन है वो क्या है, S G N R H A domperidone. ये भी लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा गया था। C I F E is located at, ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये मुंबई में लोकेटेड है। ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है, लास्ट paper में हमने जो सॉल्व किया था उसमें भी ये क्वेश्चन था। <coughs> सॉरी। तो आप सभी को जो भी paper यहाँ पे हम सॉल्व कराते हैं उनको आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा एग्जाम में, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो कि रिपीट होते हैं, ठीक है, तो उनको आप ध्यान से paper सॉल्व सारे करके जाइएगा।
The most common method of correcting the low pH in fish pond is, जो मोस्ट कॉमन मेथड है करेक्टिंग करना लो पीएच का फिश पॉन्ड में वो कौन सी है? लाइमिंग। ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है। That means जो भी हमको लो पीएच को करेक्ट करना है तो हम क्या करेंगे, लाइमिंग कर देंगे उसमें, तो जो लो पीएच करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है which of the following is submerged weed. इनमें से सबमर्ज वीड कौन सा है? तो वो है सेरेटोफाइलम। नेक्स्ट है which of the following aquatic insects are most fierce in preying upon fresh fry in a fish pond. तो क्या होगा, जो भी एक्वाटिक इंसेक्ट्स हैं इनमें से कौन सा है जो कि most fierce preying upon fry, fry में होते हैं इन फिश पॉन्ड में, तो वो होगा Belostoma, Notonecta, Nepa, all of these is correct answer होंगी। नेक्स्ट है a small fish which feed on zooplankton belongs to which trophic level. इनमें से जो स्मॉल फिश होती है ना वो किस जू प्लैंकटन, अ, बिलोंग, किस ट्रॉफिक लेवल पे बिलोंग करती है, वो है थर्ड ट्रॉफिक लेवल पे ये बिलोंग करती है। नेक्स्ट है which is a lentic water body. इनमें से लेंटिक वाटर बॉडी कौन सी है, वो है पॉन्ड। क्या है, लेंटिक वाटर बॉडी। नेक्स्ट है which of the following zone in lentic water body receive sufficient sunlight. इनमें से कौन सी लेंटिक वाटर बॉडी जो है वो सफिशिएंट सनलाइट को, अ, क्या करती है, वो रिसीव करती है, वो है लिम्नेटिक जोन। नेक्स्ट है in Goa fishing is banned during. Goa में फिशिंग को कब से कब तक के लिए बैन किया गया है? During first June to thirty first July के बीच में इसको क्या कर दिया गया है, इसे बैन किया गया है गोवा में फिशिंग करना। ये क्वेश्चन ऑल्सो रिपीटेड है। नेक्स्ट है sudden mass death of fishes from oxygen depletion in more likely in. तो जो सडन मास डेथ जो हो जाती है ऑक्सीजन की कमी के कारण फिशेस में, वो क्या होते हैं, यूट्रोफिक लेक में। नेक्स्ट है, अ, इस कैरिया, अ, अ, ओके, इस, अ, Escherichia coli is used as an indicator organism to determine pollution of water with fecal matter. Is correct answer. Next है the association between shark and sucker fish is called. जब भी शार्क और सकर फिश के बीच का एसोसिएशन की बात करते हैं तो उसे हम कहते हैं कॉमनसलिज्म कहा जाता है। नेक्स्ट है which of the following method is more advantageous to control aquatic weeds in a fish pond. इनमें से कौन सा मेथड है जो कि बहुत एडवांटेजियस होता है एक्वाटिक वीड्स को कंट्रोल करने के लिए, वो है बायोलॉजिकल मेथड। नेक्स्ट है Stanley reservoir is also known as. Stanley reservoir को किसके नाम से जाना जाता है, मेतर के नाम से जाना जाता है। Which of the following is a major reason for algal bloom. इनमें से कौन सा एल्गल ब्लूम के लिए मेजर रीजन है, वो है यूट्रोफिकेशन है। नेक्स्ट है oxygen depletion occurs mostly in ponds due to the abundance of. तो जो ऑक्सीजन डेप्लीशन हमको बहुत सारे पॉन्ड्स में किसकी ज़्यादा के कारण दिखते हैं, किसकी अबंडेंस के कारण दिखते हैं, वो है मैक्रोफाइट्स के अबंडेंस के कारण देख, देखने को मिलता है।
नेक्स्ट है pyramid of energy in a pond ecosystem is always. जो पिरामिड होता है एनर्जी का, ठीक है, पिरामिड जो होता है एनर्जी का पॉन्ड इकोसिस्टम में वो हमेशा कैसा होता है, अपराइट होता है। क्या होता है वो? अपराइट होता है। ओके, नेक्स्ट है the largest brackish water lake in India is. तो जो सबसे ब्रैकिश वाटर लेक इंडिया में है वो कौन सी है? चिल्का लेक है। नेक्स्ट है which fish led to the extinction of more than 200 species of cichlid fish in the Lake Victoria of Africa, वो कौन सी है? नील पर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है fresh water fish. Fresh water fish क्या है? गेन वाटर बाय ऑस्मोसिस। ये ऑस्मोसिस से क्या करते हैं? वाटर को गेन करती है। नेक्स्ट है Minamata disease was cause due to the consumption of. जो, अ, मिनीमाटा डिजीज़ है वो किसके कंजम्पशन के कारण होती है? वो है फिश कंटामिनेटेड विथ मरकरी। जब फिश जो होती है वो मरकरी से कंटामिनेटेड हो जाती है तो वो मिनीमाटा डिजीज़ कॉज करती है। Which of the following fish lays adhesive eggs, वो है साइप्रिनस कार्पियो। नेक्स्ट है flow of energy in an ecosystem is. जो फ्ले ऑफ फ्लो ऑफ एनर्जी होता है इकोसिस्टम में वो कैसा होता है? यूनी डायरेक्शनल होता है। The headquarters of National Institute of Oceanography is located at. जो हेडक्वार्टर है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोग्राफी का वो गोवा में लोकेटेड है। नेक्स्ट है treatment of fish with salt is called. जो फिश का ट्रीटमेंट करना सॉल्ट, सॉल्ट के साथ वो है ब्राइनिंग कहलाता है। Which of the following is a major component of fish food. इनमें से कौन सा मेजर कंपोनेंट है फिश फूड का? वो है बोथ ए एंड बी, मतलब लिपिड्स और प्रोटीन दोनों। The most efficient gear use along the Karnataka coast is, वो है रंपानी नेट। नेक्स्ट है which of the following are active fishing gears. इनमें से एक्टिव फिशिंग गियर कौन सा है? वो है शीन। Which of the following are non mechanised fishing crafts. वो इनमें से कौन सा नॉन मैकेनाइज्ड फिशिंग क्राफ्ट्स है? वो है मसूला बोट। नेक्स्ट है which fishery institute is engaged in research related to fishing and fish processing. इनमें से कौन सा फिशरी इंस्टीट्यूट है वो कि जो कि इंगेज होता है रिसर्च फिशिंग और फिश प्रोसेसिंग से रिलेटेड, वो है C I F T institute. An imaginary line joining the point of equal elevation is called contour. जो इमेजिनरी लाइन जो कि क्या करती है, इक्वल एलिवेशन को ज्वाइन करती है, वो है कंटूर। नेक्स्ट है which net is used for Bombay duck in Gujarat. तो इनमें से ऑन गुजरात में कौन सी नेट का यूज़ करते हैं बॉम्बे डक के लिए? डॉल का यूज़ करते हैं। Ising isinglass, okay, isinglass is obtain from which part of fish. इनमें से किस पार्ट ऑफ फिश से आइसिंग ग्लास ऑब्टेन किया जाता है? तो वो किया जाता है एयर ब्लैडर से।
नेक्स्ट है which are the positive attributes to use of synthetic fibres for fishing gears, वो है highly non biodegradable nature, high abrasion resistance और both A and P. Next है application of gypsum in a pond corrects the, जो, अ, एप्लीकेशन जिप्सम का करने का करेक्ट क्या करता है, वो पीएच और हार्डनेस दोनों को ही करेक्ट करता है। नेक्स्ट है which of the following, okay, सबसे ज़्यादा तो पीएच को, एप्लीकेशन जिप्सम जो होता है पीएच को करेक्ट करता है पॉन्ड में, ठीक है। Which of the following is the demerit of F R P fishing vessel में सबसे ज़्यादा जो डी आर, डीमेरिट है वो कौन सा है, वो है हायर इनिशियल कॉस्ट। इसका जो इनिशियल कॉस्ट होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। Which of the following is the conventional boat building material in India, इनमें से जो कन्वेंशनल बोट है बिल्डिंग मटेरियल इंडिया में है वो कौन सा है, वो है वुड। नेक्स्ट है trammel net is a, trammel net क्या है, वो थ्री लेयर जिल नेट है। क्या है ये, थ्री लेयर जिल नेट है। Crude oil from which of the following fish is used as a preservative for boats against weathering, तो इनमें से जो क्रूड ऑयल है, ठीक है, इनमें से कौन सी फिश का यूज प्रिजर्वेटिव, अ, बोट्स के अगेंस्ट, अ, वेदरिंग के लिए करते हैं, तो वो है सार्डिनेस का यूज करते हैं। नेक्स्ट है which of the following gear is used to exploit turners tunas from the Indian coastal water, तो वो है ड्रिफ्ट जिल नेट। नेक्स्ट है fishing nets lost in the ocean but continue to capture and kill fish are called, वो है घोस्ट नेट्स। नेक्स्ट है liver oil of fish, which fish have least percentage of vitamin A, इनमें से जो लीवर ऑयल है, कौन सा जो लीवर ऑयल है जिसमें सबसे कम विटामिन ए प्रेजेंट होता है, वो कॉड है। Which is not a surimi based product, इनमें से सुरिमी बेस्ड प्रोडक्ट कौन सा नहीं है, तो वो है crab sticks. Fish meal is prepared from the processing of, fish meal जो है उसको हम कैसे प्रोसेसिंग करके प्रिपेयर करते हैं, तो वो करते हैं हम लोग discarded parts of the fish as gut, gills and fins. Species of small size, species which are not popular, इनका यूज लेंगे और all of these is correct, तो जो कि फिश मील प्रिपेयर करते हैं। ओके, इन द नेक्स्ट क्वेश्चन है in which state shrimp production is maximum, इनमें से कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा श्रिम्प का प्रोडक्शन होता है, वो है तमिलनाडु स्टेट में। Dorsal fin erosion in fish is due to the deficiency of, वो है लाइसिन, ठीक है। डोर्सल फिश इरोजन में किसकी डेफिशिएंसी के कारण होता है, तो वो है लाइसिन की डेफिशिएंसी होती है। BOD of a river water is found very high, this means water is highly polluted. BOB मतलब कि रबर, रिवर का बीओडी, नदी का बीओडी वाटर बहुत ज़्यादा होना, यदि ज़्यादा है दैट मीन्स इसका जो पॉल्यूशन है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब वो रिवर हाईली पॉल्यूटेड है। ओके, नेक्स्ट है in M A P for the white fish and shrimp which ratio of carbon dioxide, nitrogen and oxygen gives the best result देता है, वो है 40 30 30।
नेक्स्ट है यूट्रोफिकेशन इज, यूट्रोफिकेशन क्या है? Abundant fertilizers in the ponds, मतलब कि यूट्रोफिकेशन दैट मीन्स पॉन्ड्स में बहुत ज़्यादा अबंडेंट फर्टिलाइजर्स का होना। Most effective method of extension education, सबसे ज़्यादा इफेक्टिव, अ, कौन सा क्या है, मतलब एक्सटेंशन एजुकेशन, वो है mass awareness programme. Which of the following organisation is providing financial support to fishery sector? तो इनमें से कौन सा जो सेक्टर है वो फाइनेंशियल सपोर्ट करता है fishery को, वो है नाबार्ड। नेक्स्ट है fisheries extension unit, unit in India was started at C I F R I. Next है systematic gathering of information on fish availability using echo sounder is, वो है एकॉस्टिक सर्वे। नेक्स्ट है which of the following is the application of remote sensing in fisheries, वो है आइडेंटिफाइंग पोटेंशियल फिशिंग जोन। नेक्स्ट है which is the primary cause of spoilage of fish, वो है बैक्टीरिया। इनमें से जो प्राइमरी कॉज है स्पॉइलेज ऑफ फिश, फिश का, वो है bacteria. Which of the following post harvest activities are carried out by fisher women? इनमें से जो पोस्ट हार्वेस्ट एक्टिविटीज़ है जो कि कैरी की जाती है फिशर वुमेन के द्वारा, वो कौन सी है? Unloading and sorting of fish catches. Okay, next question is the vitamin which is important in modulation of immunity is. इनमें से कौन सा विटामिन जो है वो इम्यूनिटी के मॉड्यूलेशन के लिए इम्पोर्टेंट है, वो है vitamin C. Which of the following is the reason for declining export trade in fishery? तो इनमें से कौन सा रीज़न है जो कि डिक्लाइन करता है, मना करता है एक्सपोर्ट ट्रेड, ट्रेड इन fishery में, तो वो है disease and detection of antibiotic reduces in fishes. Next है intellectual property which secures creative और इंटेलेक्चुअल क्रिएशन। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो कि सिक्योर करता है क्रिएटिव और इंटेलेक्चुअल क्रिएशंस को, वो है कॉपीराइट। नेक्स्ट है women are involve in which of the following stages of commercial hatcheries and nursery operation. इनमें से जो वुमेन इन्वॉल्व होती हैं कि कौन से स्टेज कमर्शियल हैचरीज का नर्सरी ऑपरेशन में, तो वो क्या होगा? Brood free, brood fish selection and transfer, weighing of brood fish and induced breeding, packaging and fry transportation, all of these is correct answer होगा। नेक्स्ट है the Indian edible oyster is, Indian edible, edible oyster क्या है, वो है क्रेसेस्ट्रिया मैड्रेसेंसिस। नेक्स्ट है most efficient gravity type aerator for fish farming, तो वो है cascade type. In computer technology RAM stands for, जो कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में रैम है वो स्टैंड्स करता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। नेक्स्ट है which river system is, is the original habitat of I M C. इनमें से रिवर सिस्टम कौन सा ओरिजिनल हैबिटेट है आई एम सी का, वो है गंगा। नेक्स्ट है azolla is rich in protein content with high level of, azolla जो है वो प्रोटीन कंटेंट में रिच होता है, किस हाई लेवल में, वो है लाइसिन के।
तो यहाँ पे जो आपके क्वेश्चन होते हैं फिशरी के वो कंप्लीट होते हैं। I hope so आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे YouTube channel agriculture and G के साथ। साथ ही साथ जुड़े रहें हमारे Android application agriculture and GK के साथ। Thank you.